अखंड मंगलाकारं व्याप्तं येन चराचरं तत्पदं दर्शितेन तस्मै श्री गुरुवे नमः। आपके हृदय में विराजमान प्रभु को मैं प्रणाम करता हूं। यहाँ आध्यात्मिकता की जब बातें करते हैं तब हम उस कूर्म अवतार कछुए की बात करते थे। और जब कछुआ मानव जीवन के लिए कितना उपयोगी है, पशु पंछी सभी का संशोधन हमारे ऋषि मुनियों ने किया। और जब ये संशोधन जब किया उस वक्त उन्होंने अपने मानव जीवन की सुरक्षा के साथ साथ सुख और समृद्धि भी कैसे प्राप्त करे उनका भी संशोधन किया। हमारे ऋषि मुनियों ने अपने वेद और पुराण में ये नहीं लिखा कि आप गरीब रहो, आप समृद्ध रहो, सुखी रहो, संपन्न रहो और आपका जीवन इतना सुखी रहे कि आप किसी को कुछ देने की क्षमता बने। यहां सुख समृद्धि सौभाग्य की बातें जब चलती है तब संशोधन केंद्र में से एक और चीज निकली जिस विज्ञान का नाम दिया गया वास्तुशास्त्र। और वास्तुशास्त्र इस विज्ञान का जब नाम दिया गया तब कितने प्रकार के यंत्रों की रचना हुई, कितने प्रकार के यंत्रों की बातें हुई। कोई कहते कि आपके घर में पिरामिड रख दो, कोई कहता है कि आपके घर में एक बड़ा श्रीयंत्र होना चाहिए। और आजकल तो श्रीयंत्र की जब बातें करते हैं तो लोग ऐसी दुकान लगा करके बैठ गए हैं जिनको श्रीयंत्र का ज्ञान भी नहीं है कि इसकी उत्पत्ति बुक में पढ़ लिया, कुछ सुन लिया यूट्यूब में और श्रीयंत्र बेचने चले गए और कह दिया कि हम तो बड़ा अनुष्ठान करके आपको श्रीयंत्र दे रहे हैं, बड़ा अनुष्ठान करके श्रीयंत्र आपके घर में स्थापित करवाएंगे। तो ये सब चीजें जो है, ये सब जो बातें हैं वो पोथन दिखी है कि अपने जीवन में अनुभव क्रिया के युक्त है।
तो वास्तु में ये बता रहा था कि कोई कहते हैं कि भाई पिरामिड रख दो, कोई कहता है श्रीयंत्र रख दो। तो ये सब बातों को लेकर के यहाँ कुर्म जो कछुआ है उसका एक प्रयोग आया। और ये जो कछुआ का जो प्रयोग मैं अभी बता रहा हूं, ये कछुआ का प्रयोग सिर्फ एक आदमी ने नहीं बताया, ये कछुआ का जो प्रयोग है एक व्यक्ति ने नहीं बताया, ये कछुआ का जो प्रयोग है एक संत ने नहीं बताया, ये कछुआ का प्रयोग हजारों और करोड़ों लोगों ने बताया। मगर उसको घर में कैसे रखना चाहिए? सुख शांति सौभाग्य का जो प्रतीक है, सुख शांति और समृद्धि घर में प्राप्त करने के लिए कछुए की, क्योंकि देखो भगवान विष्णु का ये कूर्म अवतार भी है, और भगवान विष्णु का कूर्म अवतार, जब भगवान विष्णु का कूर्म अवतार घर में स्थापित होगा तो लक्ष्मी जी आएगी आएगी। मगर एक कूर्म अवतार कछुए को घर में कैसे रखना? देखो कछुए की जो पूंछ का भाग आता है, पूंछ जो कछुए की, वो उत्तर की तरफ होनी चाहिए। कछुए की पूंछ उत्तर की तरफ होनी चाहिए। तो कछुआ का मुख कहां गया, कौन सी दिशा होनी चाहिए? क्योंकि कई बार लोग कंफ्यूज हो जाएंगे। उत्तर की तरफ अगर उसकी पूंछ है तो उसका मुख कौन सा तरफ आया, तो उत्तर का ऑपोजिट क्या हुआ? दक्षिण। तो जो लक्ष्मी उत्तर की ओर, उत्तर से निकलती है, उत्तर से, और कुबेर का भंडार जो है, कुबेर वो भी उत्तर की ओर है। और कछुए जो है कांच के, क्रिस्टल के, चांदी के, सोने के, इसी प्रकार अलग प्रकार के कछुए आप रख सकते हो घर में, अगर घर में समृद्धि का पालन करना है। उसके बाद एक आदमी ने मुझे प्रश्न किया कि गुरुजी हमने कछुए तो कई सालों से रखे हैं, मगर फिर मैं घर में इतना सुख समृद्धि सौभाग्य जैसी चीज नहीं आई। मानव जीवन का एक स्वभाव होता है, जितना भी मिलता है ना वो कम लगता है, और जितना भी हम पा लेते हैं वो भी कम है। तो यहाँ कछुए जो है, उस कछुआ की स्थापना के बाद अगर आपको कुछ फल नहीं मिल रहा है तो एक विशिष्ट मंत्र मैं आपको बता रहा हूं। ये मंत्र का आप सुबह एक माला और शाम को एक माला जाप कीजिए।
और ये जो माला मंत्र जब आप काम करोगे तो उससे जो घर की स्थिति है वो घर की स्थिति ऐसे बदलती जाएगी, वो मंत्रमय बनती जाएगी। और इस मंत्र का उच्चारण इस प्रकार है: ओम ह्रीम श्रीम ह्रीम नमः। ह्रीम और श्रीम बीज मंत्र का मिलन है यहाँ। ओम ह्रीम श्रीम ह्रीम नमः, यानी कि श्रीम बीज मंत्र लक्ष्मी का है, वो ह्रीम के बीच में संपुटित हो गया। और इस मंत्र का जाप करने से वास्तु दोष, जो घर में दोष है उसको धीरे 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 वहां नेगेटिविटी वहां से दूर होती जाएगी। और जब अपने आप में ये मंत्र का उच्चारण करोगे तो कछुए के सामने एक दिया लगा करके, चाहे दिया घी का हो या तेल का हो, मगर यहां संशोधन एक ऐसे आया है कि जब कछुए के सामने दिया लगाना है तो दिया जो है चांदी का हो या तो पित्तल का दिया हो, उस दिए में धागे की बात ही हो, रुई की नहीं, धागा। और वो भी जो धागा है वो ग्रीन कलर का धागा होना चाहिए। और एक ग्रीन कलर का धागा, वो भी दो धागे, एक धागा नहीं दो धागे की बातें बना करके, और उसके अंदर दो इलायची रख दे। घी का दिया लगाना, दो इलायची रख दे, घी से वो दिया लगा करके उस आप जो मैंने मंत्र बनाया उसका जाप करें। और जब आप जाप करोगे, जब उस मंत्र का जाप करोगे तो ऐसी तरंगे घर में प्राप्त होगी जो लक्ष्मी का वास, जो उन्नति का एक अलग रूप से तरंग पैदा करेगी। और जब वो उन्नति का तरंग प्राप्त करेगी या उन्नति का तरंग पैदा करेगी तो जिस घर में जितने भी लोग रहते हैं उन लोगों को एक सुख शांति सौभाग्य के द्वार खुलता जाएगा। और ये प्रयोग आप करके देखो, बहुत अच्छा सरल प्रयोग है, उसमें कोई बहुत बड़ा विधि विधान मंत्र जाप और पाठ का नहीं है। और ये जो पाठ है, ये जो मंत्र है, वो बीज मंत्र है, यानी कि श्रापित नहीं है। वो मंत्र श्रापित नहीं है, वो मंत्र पूर्ण रूप से अपने आप में तीव्र है, बीज मंत्र है। सुबह एक माला करनी है, शाम को एक माला करनी है। और वैसे जब आप इस मंत्र का जाप करोगे, जब आप इस मंत्र को अपने आप में माला से जाप करोगे तो मन की तरंग और हृदय की तरंग इक्वल हो जाएगी। घर का वातावरण शुद्ध होने लगेगा, घर का वास्तु दोष वहां से नष्ट होने लगेगा। भगवान विष्णु की शक्ति, कूर्म अवतार की शक्ति जागृत होने लगेगी और घर में सुख, शांति और सौभाग्य प्राप्त होने लगेगा। मैं कई बार कहता हूं, जीवन में कुछ प्राप्त करना है तो कुछ सुनना भी सीखो। आपने बहुत कुछ सुनते हो, घर में बैठे बैठे टीवी पे कितने सीरियल, कितनी मूवियां, ये सब देखते हैं, सुनते हैं, सब कुछ करते हैं, मगर क्यों? वो सिर्फ सुख प्राप्त करने के लिए, मन को एक उल्लासमय बनाने के लिए, एक एंटरटेन के लिए। मगर ये जो मैं बता रहा हूं, ये बात अपने आप में आध्यात्मिक जगत की ओर आगे बढ़ के भौतिक सुख प्राप्त करने के लिए। जब भौतिक सुख की बात होती है तो घर, गाड़ी, घोड़ा, बंगला, पैसा, ये सब चीज इसके अंदर इन्वॉल्व हो जाती है। मैं चाहता हूं अपने आप में, अपने जीवन के अंदर आपका घर एक घर नहीं रहे, आपका घर एक मंदिर बन जाए। आपका घर एक घर नहीं रहे, आपके घर के अंदर देवी देवता वास करे। आपका घर घर नहीं रहे, आपके अंदर एक स्वर्ग की अनुभूति हो। आपका घर उस घर नहीं रहे, आपके घर के अंदर उस शक्तियों का निवास हो। और इसीलिए जब शक्ति निवास करने लगेगी तो वो शक्ति, दिव्य शक्ति, परम शक्ति और अंदर की आंतरिक शक्ति का एहसास होगा। आपके हर घर में शक्ति को प्राप्त करने के लिए वहां उस शक्ति का प्रतीक होना चाहिए, जिस शक्ति का प्रतीक चाहे शिवलिंग हो, चाहे श्रीयंत्र हो, चाहे कछुआ हो, चाहे भगवती जगदम्बा की प्रतिमा हो, चाहे भगवान राम के दरबार हो, चाहे हनुमान जी की प्रतिमा हो, मगर उस प्रतिमा के माध्यम से ही जीवन का उस प्रतीक है, उस प्रतीक की शक्ति आपके जीवन में प्राप्त होगी। और मैं कहता हूं सनातन धर्म की ये विविध शक्तियों के माध्यम से जीवन धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष की ओर ले जाएगा।
चतुर्थ पुरुषार्थ की प्राप्ति का एक अनोखा प्रयोग जो भगवान विष्णु का ये कूर्म अवतार, भगवान विष्णु का एक कूर्म शक्ति का ये अपने आप में प्रतीक कछुआ आपके घर में कैसे रहे, कैसे रखना चाहिए, इसका मैंने प्रयोग आपको बताया। जीवन अपने आप में बहुत कुछ प्राप्त करने की क्षमता रखता है। एक छोटा सा जीवन, मां के गर्भ से पैदा हुए, आंख खुली और स्मशान की ओर जब जाएंगे उससे पहले आंख बंद हो गई, ये हमारा जीवन। ट्रेन स्टेशन में हम बैठते हैं, ट्रेन स्टेशन के पास ट्रेन में जाने बैठने की क्रिया करते हैं, तो ट्रेन जहां से आप बैठे, जहां और जाने के बाद जहां उतर गए, ये आपकी यात्रा। अब दिल्ली से निकले मुंबई तक जाएंगे, वो आपकी यात्रा। वो अगले दिन आपने तय कर लिया मुझे मुंबई जाना है। जीवन भी यही है। जब हम पैदा हुए तो पता नहीं हम क्या बनने वाले थे, जब हम आंखें खुली तो पता नहीं हम किसके घर में आने वाले थे, जब हमारी आंखें खुली और हम धीरे धीरे बड़े हुए तो पता नहीं हम क्या पढ़ेंगे, पढ़ाई चालू हुई तो पता नहीं हम क्या बन जाएंगे, और बड़े हुए पैसा कमाते हुए और बड़े हो गए तो फिर हमको पता नहीं कि हमारा धन किसी रूप में काम लगेगा। तो ये पूरा जीवन का जो सर्कल है वो एक जीवन के अंदर आ जाता है। जो मां के घर से बाहर आए, आंख खुली और आंखें बंद हो गई, आंख खुली और आंखें बंद हो गई। वो आंख खुलना और आंखें बंद करना चाहे आपका 50 साल में भी हो सकता है, 60 साल में भी हो सकता है, और कई बार तो बेचारे 20 साल में नहीं, जन्म लेने के बावजूद ही तुरंत ही अपना जीवन खत्म कर देता है। मगर जीवन में प्राप्त करने के लिए उसी देवी देवता की उसी विशेष कृपा अगर बनी जाए तो हमारा जीवन, हमारा परिवार सुख शांति और सौभाग्यमय बन सकता है। और सुख शांति और सौभाग्य बन सकता है, इसीलिए मैं कहता हूं कि कोई संत और गुरु के चरणों में जाकर के बैठ जाए, वहां से एक ज्ञान आपको प्राप्त हो। चाहे वो गुरु आपका बेटा हो सकता है, मां हो सकती है, बाप हो सकता है, आपका परिवार हो सकता है, आपका मित्र हो सकता है, कोई भी हो सकता है। और ज्ञान की कोई जाति की सीमा नहीं है। ज्ञान के लिए कोई धर्म को एक ही व्यक्ति को नहीं बताया कि यही जाति के व्यक्ति के पास एक ज्ञान होना चाहिए।
हमने चार वर्ण बना दिए जो कार्य के अनुरूप, मगर ज्ञान के लिए कोई ऐसा नहीं कि इस ज्ञान का व्यक्ति, इस धर्म का व्यक्ति ये कर सकता ना। हम देखो हमारे सनातन धर्म की परंपरा को देखो, इतना बड़ा समुद्र है और उस समुद्र में कितनी मछलियां है, विविध प्रकार की मछलियां है, विविध प्रकार के रत्न है। जब समुद्र मंथन हुआ कितने रत्न बाहर निकले और सभी रत्न अमूल्य। और मैं ये अमूल्य रत्नों में ये कछुए की जो मैंने बात बताई, ये कछुआ आपके जीवन में मंगलकारी बन सकता है। अरे मैंने अभी अभी परसों की बातें हैं, जब विनायक चतुर्थी थी तो हमारे सिद्धाश्रम के अंदर जो भगवान शिव के सामने नंदी और नंदी के आगे जो कछुए बनाए हैं, एक कछुआ बनाया है जो सीमेंट के से पूरा कछुआ, जैसे शिव जी का मंदिर होता है तो धर्म का प्रतीक जो है वो नंदी है, तो वहां कछुआ आगे रखते हैं। वो कछुआ जल पी रहा था। जो मूर्ति है पत्थर की बनी है, सीमेंट की बनी प्रतिमा है, आज भी ये वीडियो है सोशल मीडिया पे जाके देख सकते हो। वो कछुआ जल पी रहा है। और एक व्यक्ति नहीं, हमारे आश्रम के जितने भी बेटियां रहती है, 50-100 लोगों ने ये ट्राई किया, भक्त लोग आए वो भी ट्राई किया, वो कछुआ जल पी रहा था। कछुआ दूध पी रहा था, मतलब ये नहीं कि उसको खेत में छोड़ दिया और वहां पी रहा था, वो एक ही जगह मूर्ति है, वहां चम्मच से उसको पिलाने की कोशिश की और वो चम्मच से वो दूध और जल पी रहा है। तो मेरा कहने का भाव क्या है कि वो तो प्रतिमा है, वो तो मूर्ति है, मगर इसके अंदर जो शक्ति है उस शक्ति का प्रभु ने प्रत्यक्षीकरण करा दिया कि आज भी मैं हूं। तो एक कछुआ जो है, एक कछुआ आपके घर में स्थापित हो। आपको इसकी अगर अधिक जानकारी चाहिए तो आप हमारे इंटरनेशनल सिद्धाश्रम शक्ति सेंटर की वेबसाइट पे www.siddhashram.com, या तो आप जो नंबर चलते हैं हमारे इस एपिसोड में, तो आप मुझे संपर्क करने की कोशिश कीजिए और मैं कोशिश करूंगा कि आपके जो प्रश्न है उसका मैं उत्तर दूं। आपका जीवन धन्य बने, सुंदर बने, सौभाग्यवान बने, ऐसी प्रभु से प्रार्थना करता हुआ ओम नमः शिवाय, जय श्री कृष्ण, जय गुरुदेव, अस्तु।